अब घर बैठे ही आप ले पाएंगे जमीन का पूरा ब्यौरा, नहीं लगाने पड़ेंगे अधिकारियों के चक्कर। आपके फोन में एक क्लिक करते ही जमीन के मालिक का नाम और नक्शा पूरा हो जाएगा ओपन। हमारे साथ समझिए सरकार का तगड़ा प्लान जिसने भ्रष्टाचार मुक्त अभियान की बढ़ा दी है शान। अब आपको जमीन से जुड़ी जानकारी के लिए अधिकारियों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। आपको जमीन से जुड़ा कोई भी मामला हो, जैसे खसरा, खतौनी, नक्शा इत्यादि, ये सब काम आपके घर बैठे ही हो जाएंगे। यानी यानी आपने इधर फोन से क्लिक किया और उधर आपका काम शुरू हो गया। न कोई अधिकारी, न कोई ऑफिस, बस आपका लैपटॉप और आपका मोबाइल ही इन सभी कामों को करने में सक्षम होगा। इसकी जानकारी बाकायदा सरकारी वेबसाइट में डाली गई है ताकि लोगों को अधिक से अधिक सहूलियत दी जा सके। इसको लेकर मिली जानकारी के अनुसार सरकार ने लोगों की सुविधा के लिए वेबसाइट पर जानकारी उपलब्ध करा दी है। ऑनलाइन सुविधा मिलने से पैसे और समय की काफी बचत होने लगेगी। यूपी भूलेख पोर्टल पर प्रदेशवासी जमीन से जुड़ी जानकारी घर बैठे ही हासिल कर सकते हैं। जैसा कि पहले जमाबंदी, खसरा, खलोनी, नक्शा के लिए सरकारी दफ्तरों के चक्कर लगाना पड़ते थे, लेकिन अब राज्य के लोग घर बैठे यूपी भूलेख पोर्टल पर आसानी से ऑनलाइन जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन आपको घर बैठे जानकारी प्राप्त करने के लिए कुछ विशेष तकनीक को अपनाना होगा। इसमें सबसे पहले आपको U P Bhulekh dot G O V dot in website पर जाना होगा। बस इसी के बाद आधिकारिक वेबसाइट खुल जाएगी। इसके बाद खसरा खतौनी की नकल देखने के लिए आपको खसरा नकल ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अगला पेज खुद ब खुद खुल जाएगा। बस फिर अगले पेज पर नीचे आपको दिखाई देगा कैप्चा कोड और उसको भरने के लिए आपको कहा जाएगा। सही कैप्चा कोड भरने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। बस इसी के बाद जब आप क्लिक कर लें तो स्क्रीन पर नया पेज खुल जाएगा जिसमें आपको सही जिला, तहसील, ग्राम का चुनाव करना होगा। तो वहीं अगले पेज पर खसरा नंबर, खाता नंबर, खातेदार का नाम खोजा जा सकता है, जिसके बाद जानकारी भरनी होगी और फिर ग्रीन बटन को दबाना होगा। जब आप आगे बढ़ेंगे तो जमीन से जुड़े दस्तावेज फॉर्मेट की शक्ल में दिखाई देंगे। आप जमीन के नक्शे का प्रिंट आउट भी निकाल सकेंगे। वैसे फिलहाल सरकार का ये निर्णय काफी हद तक भ्रष्टाचार वाले मुद्दे पर भी लगाम लगा सकेगा, क्योंकि आमतौर पर ये खबरें निकलकर सामने आती रहती थी कि जो किसान या कोई अन्य जमीन मालिक अपनी जमीन से जुड़ी जानकारी लेने जाता था तो उसको कार्यालय के बहुत चक्कर लगाने पड़ते थे और कभी-कभी तो अधिकारी उसका कोई सहयोगी कर्मचारी इसके लिए जमीन मालिक से रकम वसूल कर लेता था। लेकिन अब ऐसा नहीं हो पाएगा, यानी अब हर कोई घर बैठे ही जमीन से जुड़े इन जानकारियों को पा सकेगा, जिसके द्वारा समय की बचत भी होगी और देश में भ्रष्टाचार भी कम होगा। वैसे सरकार के इस निर्णय पर आपकी अपनी क्या राय है, आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में लिखकर साझा कर सकते हैं। फिलहाल सरकार समय-समय पर ऐसे प्लान बनाती रहती है जिसके द्वारा जनता को सहूलियत दी जा सके और भ्रष्टाचार पर लगाम लग सके। इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए सरकार अक्सर नए-नए प्लान लाती है और यही प्लान सरकार और आम जनता के बीच दलाली करने वालों को हटा देते हैं, जिसका परिणाम ये होता है कि देश में भ्रष्टाचार वाले मुद्दे कम हो जाते हैं और लोगों के बीच पारदर्शिता बढ़ती है। और इसी पारदर्शिता को बनाए रखने के लिए सरकार ने कई योजनाओं को आधार कार्ड से लिंक कराया है ताकि योजना का लाभ उसे ही मिल पाए जो वास्तव में उस योजना का हकदार है। आज आप घर बैठे ही कहीं ऐसे कई काम कर सकते हैं जो बहुत समय पहले आप किसी के कार्यालय के चक्कर काटने के बाद भी नहीं कर पाते थे। आज एफआईआर से लेकर गैस सिलेंडर के ऑनलाइन आवेदन किए जा सकते हैं, जिसका लाभ हर किसी को समान तौर पर मिल रहा है। Bureau report, PDN news.